हेलो फ्रेंड्स, आज ऐसा डेजर्ट बना रहे हैं जो sugar patient भी खा सकते हैं, फास्टिंग में काम आएगा। व्रत उपवास आप कुछ भी रखते हैं तो आराम से आप बना सकते हैं, आसानी से बन जाएगा। कभी कोई गेस्ट भी आ जाए उनके काम में भी आएगा। तो ये आप बना के फ्रिज में रख लें, दो तीन दिन चलेगा। इसमें custard powder का यूज नहीं किया है। अभी आधा चम्मच हमने घी लिया है और आप चाहें तो लें, नहीं तो आप बिना घी के भी आप रोस्ट कर सकते हैं। तो मखानों को मैंने रोस्ट कर लिया है मीडियम फ्लेम पे अच्छे से, और इनको लगातार चलाते जाएं और फिर ठंडा करके इसको फाइन पाउडर बनाएं इसका। अब मैंने एक लीटर दूध लिया है जो बॉयल करके मैंने आधा कर लिया है। गाढ़ा कर लें ताकि स्वाद अच्छा आए। आप जितना गाढ़ा रखना चाहे अपने अनुसार रख सकते हैं। अब ये मखाने जो ठंडे हो गए हैं, अब इसका पाउडर बना लेंगे इस तरीके। आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट इसके साथ ही ग्राइंड कर सकते हैं, वैसे मैंने अलग से डाले हैं। बादाम को भिगोकर ही इसमें ग्राइंड करें। अब ये पाउडर इसमें मिक्स कर देंगे, अच्छे से चला लें। अगर आप थोड़ा सा येलो कलर चाहते हैं तो केसर के कुछ धागे दूध में डाल दें। और मैंने मखाने में घी इसलिए डाला ताकि घी की जो इन्हेंस हो जाएगा, बहुत अच्छी खुशबू आएगी कस्टर्ड में। अब ट्रांसफ़र कर लेते हैं ठंडा करने के बाद। अब इसमें हम मिक्स करेंगे चॉप्ड किए हुए ड्राई फ्रूट्स, थोड़ा सा बादाम, किशमिश, पिस्ता, काजू। और ये मैंने बनाना लिया है जो पहले ही से ही चॉप्ड करके फ्रिज में रख लिए थे ताकि काले ना पड़े। और ये अनारदाना, पपीता, एप्पल, सभी आपके घर में जो भी फ्रूट्स हों और आप जो पसंद करते हो आप इसमें मिला सकते हैं। तो ये बिना custard powder के बनाया है हमने fruit custard, जो सभी को बहुत पसंद आने वाला है। sweet के लिए मैंने इसमें डेट्स यूज किए हैं, आप चाहें तो हनी यूज कर सकते हैं। इससे आप डायबिटिक पेशेंट हैं या जो मीठा कम खाते हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा है। ये सभी को बहुत पसंद आने वाला है। इसमें मैंने पंपकिन सीड और सनफ्लावर सीड ऐड कर दिए हैं जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं। आप ये खा के पूरे दिन एनर्जेटिक रहेंगे, हेल्दी डाइट मिलेगी, आपको वीकनेस नहीं लगेगी व्रत में, और डेजर्ट के रूप में आप बहुत अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। बनाने में आसान और बहुत जल्दी बनने वाला है और आप भी घर पे बनाइए, बहुत अच्छा लगेगा। Thank you, bye bye.